हले विर्वन मैं हुआ राग और आप देख रहे हैं लेर्णिंग लैप चैनल तो डारेक्ली हम आते हैं अपने फूटेज के उपर हमारे पास कुछ ऐसा एक लेप्टॉप को फूटेज है जिसके उपर आपको इस्क्रीन में ग्रीन कलर नजर आएगा ग्रीन स्क्रीन है उसके और ग्रीन स्क्रीन को रिमूब करना है यहां से सिकेंड हमें ग्रीन स्क्रीन जगह पर नई स्क्रीन लाकर रिप्लेस करनी है या वीडियो फूटेज हो सकता है या इमेज हो सकती लाकर रिप्लेस करनी है और उसके साथ में यहां पर आपको बहुत सारा मोशन मिल रहा है इस करने के लिए तो मैं blue challenge जाता हूँ, बहुत सारे इसमे noise मिल जाता हूँ, noise को हम remove करने के लिए denoise node का यूज करेंगे यहाँ पर, तो आप इसको लेके यहाँ पर ऐसा कुछ रख सकते हैं, जैसे करेंगे तो मैं एक बार on off करके इसको output दिखा देता हूँ आपको, तो जैसे on off करेंगे तो यहाँ पर पूरी तरीके से grains remove है, second क्या है हम primate node का यूज करेंगे और हम grain को remove करने वाले हैं, ऐसे कुछ, तो simply मैं जाता हूँ primate node, primate node के बारे में already total बना रखा है, इसलिए यहाँ पर थोड़ा फास जाएंगे, थोड़ी इस चीज़े देखते रहे smart select bg color, तो directly control के साथ आप click कर दीजे, कुछ ऐसा output मिल जाएगा, alpha में आपको जाना है, इसकी value को high कर देना है, अभी क्या करना है, select bg की जगा हमें कर देना है clean bg noise, तो थोड़ा fast करेंगे इसके लिए, अभी यहाँ पर आ जाता हूँ मैं, alpha में ही रहेंगे, तो धीरे से इ इसके लोग खॉस्पर करेंगे, बात आगे में दिखाती है, तो यहाँ पर हमने clean bg noise करके, यहाँ पर bg की noise को screen क्यों निकाल दिया है, अभी हमारा क्या करना है, यह मैर्स को फिल करना को, आप हमने value high की थी, अभी यहाँ से value हम थोड़ी low करेंगे, अभी अब low करने के बाद हम क्या करने वाले है, यह जो यहाँ पूरा area है, इसको फिल करने वाले कैसे फिल करेंगे, यहाँ पर करना है clean bg noise, और same process आपको follow करना है, पूरे जितने भी area है, इनको पूरी तरीके से फिल करना, तो इसक तो यहाँ पर अभी हमने क्या किया है, अगर आपठा देखें तो alpha पूरी तरीके सिग्दम perfect आ गया हमारा यहाँ पर, हमने bg noise को clean कर लिया है, और fg noise को भी clean कर लिया है, तो यहाँ पर कुछ S alpha में output में मिल जाता है, तो अभी second step क्या है हमारे पास, थोड़ी सी एक रहे गई है, तो उनको सही करना बहुत जरूरी है, तो चीज़े रहे गई है, यहाँ पर अभी भी कुछ-कुछ चीज़े remaining है, तो इसको हमें करना है clean bg noise, तो मैं इसको bg noise को यहाँ से clean कर लेता हूँ, ओके, यह हो गई है चीज़े, सेम हमने थोड़े fg को miss कर दिया, तो इनको भी हम clean fg noise के जरिए, यह सब सही करने वाले है, यहाँ पर कुछ ऐसा output मिल गया, second thing हमारी क्या है, इसमें जो green screen थी, वहाँ पर यहाँ पर आप देख पाएंगे, इसका जो effect है, इसको निकालने के लिए हम क्या यूच करेंगे, उसके लिए हम आज expression का यूच करने वा आथे green color का आएगा, तो जो remove करेंगे हम particular इस screen के area में करने वाले, बाकी पार्ट में नहीं करेंगे, तो अभी अभी क्या करना है, एक लेना है copy, वापस हमें लेना है pre-mult, एक को यहाँ पर connect करता है, बी को यहाँ से करना है, अभी output यहाँ से हम इसका देख सकते हैं, कुछ ऐसा, तो अभी इसको green screen को remove करने के लिए क्या करना है हमें, हमें लेना है expression node, और यहाँ पर green channel में आना है, तो यहाँ पर जो rate की value है, अगर मैं देखूँ, तो rate की value ज्यादा तो यहाँ पर अभी क्या करना है, normal सा है, mathematical number है, हमको डालेंगे, यहाँ है g greater than r, प्रिस करना है आपको सर्य, वापस है आपको question mark type करना है, और यहाँ पर अभी r, और ऐसा कुछ कुछ कर देना है, enter करेंगे, तो यह अभी green है, पूरी तरीके से remove हो गया, कहां से, अभी on off में करता हूँ, यह पूरे footage से हो गया, लेकिन पूरे footage से हमें green को remove नहीं करना है, सिर्फ screen carrier से करना, तो उसकी लिए क्या करेंगे, हम यूज़ करने वाले same यहाँ से लेंगे, one press करेंगे, इसमें alpha कुछ ऐसा है, तो अभी मैं यहाँ से कर देता हूँ, invert, invert करने के बाद कुछ ऐसा एक view कर लेते हैं, तो कुछ ऐसा alpha में मिल जाता है अभी, तो इसको यहाँ से connect कर देना है, तो हो क्या रहा है, इसको connect करने के बाद, एक second, ओके, अभी स्क्रिस्पेन को on-off करेंगे, ज्यादा effect नहीं पड़ेगा, इसके लिए क्या करेंगे, हम एक erode note का यूज़ करने वाले हैं, और यहाँ से erode को थोड़ा सा कम करेंगे, जैसे कम करेंगे, यह धीरे से चीज़े solve होती नज़र आएंगे आपको, on-off करता हूँ मैं एक बार, यह ऐसा कुछ आ गया है, थोड़ी इसकी value को मैं 10 कर देता हूँ, तो यहाँ तक आ जाएगा, इसके लिए एक blur note का यूज़ कर लेज़े, यहाँ पर blur note कनेक कर देते हैं, अभी blur की value को थोड़ा increase कर देंगे, तो यहाँ से blend हो गया, तो अभी हमने इतना सा काम कर लिया है, green screen remove कर लिए, यहाँ से expression लगागे, थोड़े से हमने यह किया है, और एक और, थोड़े से और देख रहा है, इनको भी हमें remove करता है, फिर से मैं लेता हूँ, हो एक hue correct note, ओके, अभी हमें green को सब्रेस करना है, green select करना है, और यहाँ पर जाए एक control के साथ, अब particular part को select कर सकते, यह मिल रहा, तो हमें इसको 3D drop down कर दूँगा, ऐसे, sorry, ओके, हलकी सी चीज़ें, इन्हें भी हमें करनी पड़ेंगे, तो कुछ ऐसा output आ गया, इसके बाद थोड़ी सीज़ेंगी है, hard edge लग रही तो थोड़ा age blur का use करेंगे हम यहाँ पर, ऐसा कुछ, age blur का use करेंगे तो ऐसा कुछ आ जाएगा, तो इसकी value को थोड़ा कम भी कर सकते हैं अपने recording, इतना sufficient है, तो अभी जो first काम था हमारा, हमने green screen को remove कर लिया है, यहां से, sorry, अभी थोड़े से expression यहाँ पर actually क्या है, hue correct को भी हमें इससे connect कर देना है, तो यह कुछ आ गया, तो हमने एक first काम अपना पूरे तरीके से complete कर लिया, green screen को हमें remove कर लिया है, अभी second जो हमारा काम है, वो क्या करना है, screen replacement काम करना, तो अभी हम second thing क क्या करने वाले हैं, हम यहाँ पर कोई screen को replace करेंगे इससे, तो first of all हमें क्या चाहिए, हम इसके planet tracker का use करेंगे, इसको replace करने के लिए, क्योंकि इसमें काफी सारा moments है, और पार लेक्स भी दिख रहा है हमें, तो planet track use करने के लिए आपको चाहिए planet tracker node, तो यहाँ से planet tracker node हम ले लेते हैं, sorry, ऐसा कुछ यहाँ से connect कर दीजे, अभी हम original footage की तरफ आते हैं, तो पहले track करेंगे एक पार्ट को, फिर next step क्या है, वो हम देख लेंगे, ऐसा कुछ हो गया है, तो जैसे कि मैं planet tracker के last problem में कुछ चीजे मैंने clear करी थी, यहाँ पे एक first layer मिलती है, तो हमें कोई ऐ first frame ही यहाँ choose करता हूँ, तो इसके लिए, एक draw करते हैं, save को, ओके, तो यहाँ हमने save draw कर लिए, और second thing, last problem में जैसे कि मैंने planet tracker के बताया था, जैसे यह hand आ रहा तो particular use save को, यह hand पूरी तरीके से disturb कर देगा, तो हमें एक holdout might create करनी है, उससो क्या करेंगे, हमें एक नई layer ले name कर सकते हैं, जिससे कि आपको पता रहे है, तो hand है, तो अभी क्या करना है, इसके लिए hand के लिए garbage mask create करना है, जिससे कि इस particular shape को यह hand disturb ना करे, तो इसके लिए क्या करेंगे, तो मैं एक काम करता हूँ, इसके लिए, एक garbage mask ऐसा कुछ create कर लेता हूँ, तो यह garbage mask हो गया, और इसी garbage mask को क्या करेंगे, हम अभी, animate कर लेंगे, यह तो हम track के through कर सकते हैं, इसको हम animate, ओके जैसा कि अभी हमने garbage mask को animate कर लिए है, थोड़ा time लाएगा, आपको 5-10 मिट लग सकते हैं, इस garbage mask को animate करने में, तो वो कोई problem का issue नहीं है, अभी हमें क्या करना है, जो हमने फ्रेम प करना है, और थोड़ा wait करना है, इसके processing का, बहुत ही जल्दी हो जाएगा, एक बार यह process complete होने के बाद, अभी हमें क्या करना है, मैं यहाँ से stabilize कर देता हूँ, इस footage के थोड़ा सा, यहाँ पे center planar surface करेंगे, कुछ ऐसा हो जाएगा, अभी आप play करके देख सकते हैं, तो यह थोड़ी सी चीजें है, add the end क्या हो रहा है, जैसा हम देख पा रहा हूँ, यह बाहर की तरफ थोड़ी से आ रहे हैं, तो यहाँ पे इन चीजों को adjust कर सकते हैं, कैसे करेंगे वो चीजें एक बार देख लेंगे, वापस second option क्या मिलता है, यहाँ पे display planar surface, तो यहाँ पे planar surface कुछ ऐसा मिल जाएगा, अभी planar surface यह accurate नहीं मिल रहा, यह point to time point नहीं मिल रहा तो उसको सही करेंगे, उसको सही करने के लिए हमें यहाँ पे click करना है, यह click करने के लिए अभी आपको जाना है, reference frame पे concept, first frame का हम reference frame set किया, तो वहाँ पे जाना है, reference frame में जाने के लिए प्लिक करेंगे तो यह reference प्रेम में आ गए अभी अपने एक ओर्टिंग या भी से सेट कर सकते हैं ऐसा इंडिंग में थोड़ सा adjustment करना है planar surface में तो वो क्या करेंगे adjustment करने के लिए simply आपको जाना है यहां से थोड़ी सी चीजें ऐसे कर देनी है अपने according सेट कर लेजिए तो होगा क्या जिस फ्रेम पे आप सेट करेंगे यहां पे आपको मिलेगा यह blue और क्या करेंगे यहां से आप गोले सकते हैं यहां से grid on करिए ऐसे गृड़ी आन करने के बाद अब ही हम क्या करेंगे अभी हम चेक कर लेंगे इसके planet को अल्मूर्स तही जा रहा अभी क्योंकि grid भी हमारा बराबर से जा रहा तो अभी मैं इन सारी चीजों को कर देता हूं अब grid भी off कर देता हूं अभी हमें first frame से निकालना है एक corner pin क्या करना है हमें यहां पे जाना है और select करना है corner pin relative video तो यहां पे एक track आ गया तो अभी next step जो है इन चीजों को थोड़ देर के लिए अलग ही रखेंगे और थोड़ा सा पहले check कर लेंगे track हमारा का ऐसा उसके बाद screen कुछ image लेके आएंगे और इसको replace करेंगे ओके तो यह हमने एक corner pin वहां tracker से निकाल ली अभी हमें एक image लेके आनी है तो मैं image को लेके आ जाता हूं हमारे पास कुछ यहां पर एक image है मैं इस image को ले लेता हूं अभी इस image को इसको उपर हमें connect करना है तो उसके लिए क्या करना है है हमें एक और कॉर्णर पिन ले रहा है यह अलग था अभी यह जो स्क्रीन दिख रही है इसके पॉइंट्स को exactly हमें जहां पे स्क्रीन चाहिए वह ऐसा रख दीजिए अभी यहां होने के बाद में थोड़ा सा प्रॉपर पॉइंट्स को सेट कर देता हूँ पॉइंट्स यहां पे चाहिए एक यह कॉर्णर पे चाहिए और बॉटम साइट के कॉर्णर पे सेट कर देता है तो अलमोस्ट ऐसा कुछ यह स्क्रिण सेट हो गई है, यह बहुत अच्छा काम वह तो अभी लाश्ट क्या करना है हमें इसे कनेक्क कर देना है, यह होने के बाद है, हमें फर्स फ्रेम पे चीज़े देखनी पड़ेंगी एक बार, बराबर हैं, कुछ ऐसी प्रॉल्म नहीं है फर्स फ्रेम पे जाके corner pin को एक बार वापस देख लें, point set है या नहीं है, थोड़ अर्जेस्ट्मेंट की जरुवत है, क्योंकि जिस frame का reference frame है, हमें उस frame पे ही screen को पहले set करना है, तो ऐसा कुछ हो गया है, अब directly इसे comp में connect करें, करने के लिए आपको simply क्या करना है, यहां से इसको connect कर दीजे, और अभी तक A रखा था हम कर देंगे B, अभी मैं इसको आपको output दिखा देता हूँ, यहां से, one press करेंगे, two press करेंगे, कुछ ऐसा output है, और जो hand आ रहा है, यहां पे कुछ ऐसा मिल जाएगा, मतलब कि अभी screen replace होके almost मिल गई है, अगर यहां से देखना चालू करेंगे, इस screen हमें मिल गई है, जो एक छोटा सा हमें और काम करना है, हम इसके उपर light wrap का यूज करेंगे, थोड़ा से images को blend करने के लिए, तो कैसे करेंगे, वो मैं दिखा देता हूँ, हमें लेना है एक light wrap, यहां से note ले लेजिए, ओके, तो यहां से हमने note ले लिया, अभी इसमें दो option मिलते हैं, B को यहां से connect कर दीजिए, A को हमें connect करना है, sorry, यहां पर, अभी one करता हूँ इसको, ऐसा कुछ मिल जाता है, तो हमें यहां करना है, generate light wrap only, तो हमें यहां से कुछ नहीं मिलेगा, थोड़ी सी intensity की value को बढ़ाएंगे, तो ऐसा कुछ output आपको मिल जाएगा, ऐसा कुछ, और यहां से इसके density को ऐसा कुछ कम कर सकते हैं, तो ऐसा कुछ रख लेंगे, अभी एक merge node लेंगे, इसको A में डालेंगे, ऐसा कुछ, तो one view करता हूँ मैं यहां से, यहां से कर देता हूँ, two, अभी किया क्या है light wrap node ने, अल्रेडी मैं दिखा देता हूँ, on-off करूँगा, तो यहां पर particular इस screen को थोड़ा सा hands के उपर blend करते हुए लेके आ गए हैं, तो यह कुछ हमारा screen replacement का tutorial था, बहुत आसानी से आप planar tracker और primate node का या और भी कोई भी node का use करते हुए इसे कर सकते हैं, तो एक बार यह play करके दिखा देता हूँ, और मैं देख भी लेता हूँ कैसा हुआ है, तो इसमें हमने planar tracker का use क्या track करने के लिए और primate का use क्या green screen को remove करने के लिए, तो आप इसे घर भी practice कीजिए और मुझे comment box में मिचे comment करके बताइए कि यह आपको कैसा लगा यह tutorial, तो आज की previous video में इतना ही, million governance class में, तब तक के लिए, bye bye, see you, guys.